नमस्कार दोस्तों, मैं ऋचा सिंह स्वागत करती हूँ आप सभी का knowledge sathi डॉट कॉम में। आज हम बात करने वाले हैं हॉस्पिटल में अनाउंस किए जाने वाले code yellow के बारे में, यानी प्राकृतिक और मानवकृत आपदा के बारे में। प्राकृतिक और मानवकृत आपदाएं क्या होती हैं, देखते हैं। भूकंप, सुनामी, प्रलय, ये प्राकृतिक आपदाएं होती हैं। बॉम्ब ब्लास्ट, एक्सीडेंट और लड़ाई झगड़े, ये मानवकृत आपदाएं होती हैं। जब कभी भी ऐसी सिचुएशन हमारे शहर में या फिर आसपास के इलाकों में होती है तो हमें code yellow को अनाउंस करना चाहिए ताकि हमारा हॉस्पिटल स्टाफ और डॉक्टर्स अलर्ट हो सकें और तैयारी कर सकें। हमें code yellow अनाउंस करने से क्या फ़ायदा होता है? जब कभी भी ऐसी परिस्थितियां होती हैं तो नंबर ऑफ पेशेंट बढ़ने की चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, तो हमें अपने हॉस्पिटल में नंबर ऑफ बेड को बढ़ाना पड़ता है और डॉक्टर्स उन मरीजों को पहली प्राथमिकता दे सकें ताकि जिनको ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। इसलिए हम code yellow को अनाउंस कराते हैं। Code yellow को अनाउंस कराने के समय हमें क्या-क्या तैयारियां करनी चाहिए? इमरजेंसी वार्ड में डॉक्टर्स को उपस्थित रहना चाहिए, हॉस्पिटल स्टाफ को उपस्थित रहना चाहिए, हॉस्पिटल के सपोर्टिंग स्टाफ को भी इमरजेंसी वार्ड में उपस्थित रहना चाहिए। मेन गेट पे सिक्योरिटी गार्ड्स को एक्टिव रहना चाहिए और स्ट्रेचर और व्हील चेयर्स को भी हमें मेन गेट पर पहुंचवा देना चाहिए। जो पेशेंट को हम शिफ्ट कर सकते हैं उनको हमें शिफ्ट करा देना चाहिए ताकि नंबर ऑफ बेड की क्वांटिटी बढ़ सके। जब कभी भी ऐसी परिस्थिति होती है तो हमें ट्रायज फॉलो करना चाहिए। तो ये ट्रायज क्या होता है? ट्रायज कोई रूल या फिर ऑर्डर नहीं है। ट्रायज एक प्लानिंग है जिसको हम कलर कोडिंग के हिसाब से लेके चलते हैं। तो आइए देखते हैं ट्रायज लेवल क्या होता है। रेड कलर इमीडिएट ट्रीटमेंट, यानी जिन पेशेंट को बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है या शरीर का कोई अंग कट गया है या फिर उसे हार्ट अटैक या फिर कार्डियक अरेस्ट हुआ है, तो उन्हें हमें पहली प्राथमिकता देनी चाहिए और जल्द से जल्द आईसीयू या फिर ओटी में शिफ्ट कराना चाहिए। येलो अर्जेंट ट्रीटमेंट, जैसे कि किसी को बहुत सीवियर पेन हो रहा है या फिर फ्रैक्चर हुआ है तो उन्हें हमें जल्द से जल्द फ्रैक्चर रूम में या फिर वार्ड्स में शिफ्ट कराने देना चाहिए ताकि उन्हें ट्रीटमेंट जल्द से जल्द मिल सके। ग्रीन नॉन अर्जेंट ट्रीटमेंट, यानी जिनको छोटी मोटी चोट लगी है उन्हें हमें पट्टी वगैरह करके भेज देना चाहिए। ब्लैक यानी डेड, हमें उन्हें इमरजेंसी वार्ड से ही डिक्लेयर करके घर भेज देना चाहिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।